आकृति का विवाह रुचि प्रजापति के साथ, इनके यहाँ यज्ञ नारायण भगवान प्रकट हुए थे। और श्री शिव पुराण का मत कहता है प्रतिदिन हमें यज्ञ करना चाहिए। भगवत गीता में श्री कृष्ण कहते हैं यज्ञ दान तपः कर्म। अगर सुखी रहना है, प्रसन्न रहना है हमेशा, तो प्रतिदिन यज्ञ करो, दान करो और तप करो। पर आजकल लोग यज्ञ तो नहीं कर सकते, फिर कैसे महाराज कलयुग में प्रधान धर्म महाराज यज्ञ कैसे होगा? बोले कलयुग का प्रधान धर्म है नाम। और कहीं महाराज घर में बैठकर भगवान का नाम लो, अगर आपने एक सौ आठ माला कर ली तो समझो आपकी यज्ञ में एक सौ आठ आहुति हो गई। आपने भगवान का नाम सोलह माला कर ली तो समझो जितने नाम लिए उतनी आपकी आहुति हो गई। यज्ञशाला कब बनेगी, यज्ञ कुंड में कब आहुति देंगे ये तो नहीं पता, पर अगर हमने शिव नाम ले लिया तो समझो हमारे शिव जी की आहुति हो गई, महाराज यज्ञ हो गया। यज्ञ कर सकते हैं। दूसरा कहा यज्ञ दान तप तपस्या। सरल तपस्या क्या है? बोले हिमालय पर्वत तो नहीं जा सकते, पर जहां कथा हो रही है वहां जाकर बैठ जाओ। क्यों? बोले तीन घंटे एक आसन पर हम घर में नहीं बैठ सकते हैं, पर कथा में जाकर भगवान के लिए कथा में तीन घंटे बैठ सकते हैं। और जब कथा में जाकर तीन घंटे भगवान के लिए बैठे हैं तो यही हमारी सबसे श्रेष्ठ तपस्या है महाराज। फिर कहा है दान, रोज दान करो। और आजकल तो दान भी गजब करते हैं महाराज, हैं हर हर जो नोट सब्जी वाला नहीं लेगा, जो नोट महाराज दुकान किराने वाला नहीं लेगा, वो नोट ले जाकर भगवान की आरती की थाली में। जो सिक्का कहीं नहीं चलता है ना, वो सिक्का आरती की थाली में। पर ध्यान रखना साहब, जो दुनिया में कहीं नहीं चलता, जिसे दुनिया में कोई स्वीकार नहीं करता, उसे मेरा देवाधिदेव महादेव शंकर भगवान स्वीकार कर लेता है महाराज। इसे कोई नहीं चलाता, कोई नहीं रखता, उसे भगवान रख लेते। ये सिक्के की या नोट की बात नहीं है, ये हमारी बात है। जब दुनिया से हार जाओ, दुनिया से हार मान लो, तो कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं है। क्यों? बोले जिसको दुनिया में चलाया नहीं जाता, अक्सर खोटे सिक्के भगवान महादेव के दरबार में चलते देखे हैं महाराज। चारों ओर निराशा हो ना, तब शंकर जी के मंदिर में जाकर के दो, प्रभु अब हम आपके दरबार में आ गए हैं, अब स्वीकार करो महाराज।